Hello everyone, welcome to all in GDC eTUTOR। मैं गौतम कुमार। आज हम लोग D pharma second year pharmacology subject का फर्स्ट चैप्टर जिसका नाम है जनरल pharmacology के सेकंड लेक्चर्स आज क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। और आज वाला जो लेक्चर है उसमें हम basically branches and terminology which is related to pharmacology क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। यानी कुछ ऐसे टर्म्स हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, कुछ ऐसे वर्ड्स मैं आपको यहाँ पे फैमिलियर कराऊंगा जो आने वाले pharmacology में आपको समझने में क्या करेंगे, हेल्प करेंगे। ऑब्वियस सी बात है, मीनिंग्स बहुत इंपॉर्टेंट है। मीनिंग्स अगर आपको क्लियर नहीं होंगे, टर्मिनोलॉजी का मतलब अगर पता नहीं होगा कि तो किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशंस आएंगे। Because pharmacy का ये एक टेक्निकल सब्जेक्ट है, pharmacology एक बेसिक टेक्निकल सब्जेक्ट है। That's why इनमें कुछ ऐसे टर्म्स हैं जो इससे पहले आपने कभी नहीं सुना होगा। इसके कारण क्या होता है, जब आप बुक्स रीड करना शुरू करते हैं या, आ, नोट्स पढ़ना शुरू करते हैं तो उन टर्म्स का मीनिंग क्लियर ना होने के कारण आप क्या करते हैं, उनसे, आ, फैमिलियर नहीं हो पाते हैं, यानी उनको आप समझ नहीं पाते हो। इसको एक और एग्जाम्पल के साथ मैं डिस्कस करना चाहता हूं। जैसे मानकर चलो आपको पता ही नहीं है कि आपके, आ, भाई कौन है, आपके सिस्टर्स कौन है, आपके मम्मा कौन है, आपके पापा नहीं, उनके मीनिंग्स आपको क्लियर अगर नहीं है तो ऑब्वियस सी बात है आप उनसे वो इमोशनल अटैचमेंट नहीं हो सकता। आपको पता ही नहीं है कि दोस्त का मीनिंग क्या होता है या दोस्ती कैसे निभाई जाती है, फ्रेंडशिप कैसे किया जाता है, तो ऑब्वियस सी बात है अगर उसका मीनिंग्स क्लियर नहीं होगा तो उसमें आप बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएंगे, यानी बहुत अच्छा रिश्ता आप डेवलप नहीं कर पाएंगे, इमोशंस डेवलप नहीं कर पाएंगे। तो वैसे ही सब्जेक्ट क्या है स्टूडेंट, तो सब्जेक्ट भी एक आपका टर्म्स है, एक वर्ड है, उसका एक मीनिंग्स है, उस मीनिंग्स को हमें बहुत अच्छे से क्लियर करना है। जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस क्लास में बताया था कि pharmacology का सिंपल मतलब होता है स्टडी ऑफ ड्रग या it is a science of drug, यानी कि ये वो सब्जेक्ट है जहां पर आप या मैं क्या करते हैं, ड्रग्स की स्टडी करते हैं, यानी सारे मेडिसिन की स्टडी करना कहां पर आता है, pharmacology कहलाता है। अब ये मीनिंग्स तो क्लियर हो गया कि सर pharmacology सब्जेक्ट में बेसिकली हम उन सारे ड्रग्स की स्टडी करेंगे जो डिफरेंट टाइप ऑफ डिसऑर्डर या डिसीज, या हम कह सकते हैं कि अलग-अलग प्रकार की जो बीमारियां पैदा होती है या बीमारियां होती हैं किसी इंसान के अंदर में, उसको ठीक करने वाले जो ड्रग्स हैं उनका अध्ययन, उनकी स्टडी हम बेसिकली क्या करते हैं, pharmacology सब्जेक्ट के अंदर में करते हैं। तो अब आते हैं कि सर pharmacology का तो मीनिंग्स बहुत अच्छे से क्लियर हो गया, लेकिन pharmacology में ऐसे और कितने टर्म्स आने वाले हैं, ऐसे और कितने वर्ड आने वाले हैं जिसका मीनिंग्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसका मतलब जानना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो सारे मीनिंग्स आज वाली क्लास में मैं क्या करूंगा, क्लियर करूंगा। तो आज वाली टॉपिक्स हमारा क्या है, branches and terminology related to pharmacology, जो आपका लेक्चर नंबर 2 है चैप्टर नंबर फर्स्ट का।
तो हम लोग टॉपिक्स पे आ जाते हैं और यहाँ पे कुछ वर्ड है जिन वर्ड से मैं आपको इंट्रोड्यूस करवाता हूँ, ठीक है। तो लास्ट क्लास में मैंने आपको Pharmacology का सिंपल्स मतलब आपको क्लियर कर दिया था और आज वाली क्लास में उसके फर्दर कॉन्सेप्ट को हम लोग क्या कर रहे हैं स्टूडेंट, तो उसके फर्दर कॉन्सेप्ट को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। तो Branches में आपको फर्स्ट पॉइंट क्या है, तो आ, सिंपली अगर देखा जाए तो यहाँ पे फर्स्ट है जी Branches and terminology related to Pharmacology, यानी कुछ ऐसे Branches हैं, कुछ ऐसे टर्मिनोलॉजी हैं जो Pharmacology सब्जेक्ट से रिलेटेड हैं, उन टर्मिनोलॉजी को अब हम लोग क्या कर रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं। क्लियर? चलिए अब यहाँ पर हमारा हेडिंग क्या है, तो सर यहाँ अपना हेडिंग है Branches and terminology related to Pharmacology, यानी कुछ ऐसे Branches, कुछ ऐसे टर्मिनोलॉजी जो Pharmacology से रिलेटेड होते हैं। फर्स्ट यहाँ पर क्या है, फार्मेसी। आप लोग डिप्लोमा इन फार्मेसी कर रहे हो या बैचलर इन फार्मेसी यानी बी फार्मा आगे जाके कर सकते हो या एम फार्मा आगे जाकर के कर सकते हो। तो ये फार्मेसी का मतलब क्या है, सबसे पहले तो हमें ये जानना जरूरी है। तो फार्मेसी क्या है, तो sir it is the art and science of compounding and dispensing drugs, यानी ड्रग्स को बनाना, यानी मेडिसिन को बनाना या उसको डिस्पेंस, डिस्पेंस मतलब जैसे आप मेडिकल स्टोर पे, आ, आपका मेडिकल स्टोर है, कोई पेशेंट आया तो मेडिसिन आपसे डिमांड किया उसने, आपने मेडिसिन दिया, उसी को हम कहते हैं कि मेडिसिन को हमने डिस्पेंस किया। मेडिसिन डिस्पेंसिंग का मतलब क्या हुआ, ड्रग्स डिस्पेंसिंग का मतलब क्या हुआ कि जैसे आपने किसी को दिया, डिस्ट्रीब्यूट करना, ठीक है। तो डिस्पेंसिंग ड्रग्स और preparing suitable doses form for administration of drug to humans और एनिमल्स। तो फार्मेसी का सिंपल मतलब क्या है कि sir it is an art और इट इज अ साइंस, ये एक साइंस है जिसमें हम ड्रग्स को कंपाउंड करते हैं, ड्रग्स को डिस्पेंस करते हैं या ड्रग्स को ड्रग डोजेस फॉर्म को प्रिपेयर करते हैं। डोजेस फॉर्म जैसे टैबलेट, कैप्सूल आपने पढ़ा होगा, solid dosage form, liquid dosage form, semi solid dosage form, parenteral जो आपका हो गया, तो ये एरोजोल्स हो गए, ये सब अलग-अलग क्या है, डोजेस फॉर्म है। तो इन डोजेस फॉर्म को बनाना ताकि ह्यूमंस बीइंग के डिफरेंट डिजीज या डिसऑर्डर को क्योर किया जाए, यानी ठीक किया जाए, वो क्या कहलाता है, फार्मेसी कहलाता है। नेक्स्ट मीनिंग्स क्या है, फार्मेकोकाइनेटिक्स। फार्मेकोकाइनेटिक्स एंड फार्मेकोडायनेमिक्स, ये Pharmacology पढ़ने का दो अप्रोच हैं, यानी Pharmacology सब्जेक्ट अगर आपको डील करना है तो आपको फार्मेकोकाइनेटिक्स एंड फार्मेकोडायनेमिक्स पे एंटर करना पड़ेगा, जो मैंने आपको प्रीवियस क्लासेस में भी बहुत अच्छे से बताया था। तो काइनेटिक्स का मतलब सिंपली क्या होता है, मूवमेंट होता है। और सेकेंड पॉइंट क्या है कि जब मैं कोई ड्रग्स अपनी बॉडी में लेता हूं तो मेरी बॉडी उस ड्रग के साथ क्या करती है, वो क्या कहलाता है जी, फार्माकोडायनेमिक्स। यानी आपने मेडिसिन लिया तो वो ड्रग्स जैसे ही आपकी बॉडी में गया तो आपकी बॉडी ने उसको स्टमक्स में या इंटेस्टाइन्स में भेजा, वहाँ से मूव करके ब्लड में भेजा, ब्लड से मूव करके टारगेट ऑर्गन जहाँ पर उसको काम करना है, जहाँ पर बीमारी को ठीक करना है वहाँ पर भेजा, वहाँ से ड्रग को फिर बॉडी से एलिमिनेट करने के लिए कुछ केमिकल रिएक्शंस प्रोसीड किया और उसके बाद बॉडी से उसको यूरिन के साथ या अदर रूट के साथ क्या करता है, बाहर करता है। तो ये सारी प्रोसेस कौन कर रहा है, अपनी बॉडी कर रहा है। तो what the body does with drug that is the pharmacokinetics. और फार्माकोकाइनेटिक्स और फार्माकोडायनेमिक्स को हम अपकमिंग सेशन में भी, यानी लेक्चर नंबर 4 या 5, हाँ 5 वाले लेक्चर्स में आपको फार्माकोकाइनेटिक्स का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ में वो वीडियोस बनाऊँगा। यानी फार्माकोकाइनेटिक्स को वहाँ पर मैं बहुत डिक्टेट करूँगा। अभी इन शॉर्ट में समझिए कि हमारी बॉडी, आपकी बॉडी किसी ड्रग के साथ क्या करती है, उसी को हम फार्माकोकाइनेटिक्स कहते हैं। यानी what the body does to the drug, यानी जब कोई ड्रग्स हमारी बॉडी के अंदर आता है स्टूडेंट, तो अपनी बॉडी उस ड्रग के साथ क्या करती है, वो क्या कहलाता है जी, pharmacokinetics. It deal with the study of absorption, distribution, metabolism, excretion of drug. अब ये होते क्या है sir, absorption, distribution, metabolism and excretion, ये सब मैं आने वाले टाइम्स पे आपको बहुत अच्छे से डिक्टेट करूँगा। एक हमारा जो क्लास होगा वो फार्माकोकाइनेटिक्स के ऊपर ही होगा, जिसमें मैं एब्जॉर्प्शन, एब्जॉर्प्शन का मतलब सिंपली अभी मैं अगर बताना चाहूँ तो ड्रग को स्टमक्स या इंटेस्टाइन से ब्लड के अंदर जाना, उसे हम एब्जॉर्प्शन कहते हैं। उसके बाद ड्रग का टारगेट टिश्यूज पे जाना, यानी जहाँ पर ड्रग को बीमारी को ठीक करना है उस ऑर्गन पे जाना, उसे हम क्या कहते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं। देन अगर वो ड्रग लीवर के अंदर एंटर करेगा और लीवर में ड्रग मेटाबोलाइज होगा, यानी लिपिड सॉल्युबल ड्रग को वाटर सॉल्युबल में कन्वर्ट किया जाएगा। ये मैं बताऊँगा कि क्यों कन्वर्ट किया जाता है, सब डिटेल में आगे जाकर के हम पढ़ने वाले हैं। अभी तो बस एक बेसिक टर्मिनोलॉजी वाले क्लास में इन टर्म्स से फैमिलियर हो रहे हैं। तो लिपिड सॉल्युबल ड्रग को वाटर सॉल्युबल में कन्वर्ट करना, that is the metabolism, and finally drug excrete out होगा बॉडी से, यानी बॉडी से ड्रग बाहर जाएगा, क्योंकि जितना ड्रग्स का बॉडी के अंदर जाना जरूरी है उससे कई गुना ज्यादा ड्रग्स का बॉडी से बाहर जाना जरूरी है। उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, एक्सक्रीशन कहते हैं। और इन सब की स्टडी करना क्या कहलाता है, फार्माकोकाइनेटिक्स कहलाता है। यानी फार्माकोकाइनेटिक्स में हम absorption, distribution, metabolism and excretions वाले कंसेप्ट को क्या करते हैं, डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट, अ, हमारे पास टर्मिनोलॉजी है दैट इज द फार्माकोडायनेमिक्स। तो फार्मेको मतलब फिर से यहाँ पर क्या हो जाएगा, ड्रग्स, और डायनेमिक्स मतलब होता है जी पावर। ड्रग्स और डायनेमिक्स का मतलब सिंपली क्या होता है, पावर होता है। तो फार्माकोडायनेमिक्स का सिंपल मतलब क्या है कि जब मैं किसी ड्रग्स को अपनी बॉडी में लिया तो what the drug does with the body, यानी कि ड्रग्स जब हमारी बॉडी में आया तो वो ड्रग्स हमारी बॉडी में क्या करेगा। तो सिंपल सा लॉजिक है सर, ड्रग हमारी बॉडी में आएगा तो ड्रग्स अपना पावर शो करेगा, अपनी पावर परफॉर्म्स करेगा, यानी जिस काम के लिए आया वो काम करेगा। तो ड्रग्स का काम क्या है, बीमारी को ठीक करना, तो उन बीमारियों को वो ठीक करेगा।
क्लियर? इसी को हम क्या कहते हैं, फार्माकोडायनेमिक्स। तो Pharmacology पढ़ने का दो तरीका है, एक क्या है फार्माकोकाइनेटिक्स और एक क्या है फार्माकोडायनेमिक्स। फार्माकोकाइनेटिक्स का मतलब क्या है कि जब मैंने कोई ड्रग्स लिया तो हमारी बॉडी उस ड्रग के साथ क्या किया, और दूसरा अप्रोच क्या है फार्माकोडायनेमिक्स, यानी मैं जब कोई ड्रग्स लिया तो वो ड्रग्स हमारी बॉडी के साथ क्या किया। ठीक है, तो what the body does with drug that is the क्या हो जाएगा, body, what the body does with the drug that is the pharmacokinetics, and what the drug does to the body is called pharmacodynamics. यानी ड्रग्स हमने अपनी बॉडी में लिया तो हमारी बॉडी के साथ ड्रग्स ने क्या किया, that is the pharmacodynamics. Next है इट, uh, इसका मीनिंग क्या है जी, तो it deal with the mechanism of action and the pharmacological effect of drug. यानी ड्रग हमारी बॉडी में आकर के किस मैकेनिज्म से एक्शन प्रोड्यूस करता है, सब मैं आगे आपको डिटेल में बताऊंगा। फार्माकोडायनेमिक्स का भी मैं अलग से वीडियोस बनाऊंगा इस चैप्टर्स में, यानी, आ, इसी सीरीज में जो आप GDC eTUTOR पे देख रहे हो, वहां पर इन चीजों को कि ड्रग्स का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन कैसा होगा, यानी कैसे किस मैकेनिज्म से ड्रग हमारी बॉडी में एक्शन प्रोड्यूस करता है, हमारी बीमारियों को ठीक करता है, या कौन-कौन से फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट देते हैं, इन सारे प्रोसेस को हम क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। तो फार्मेसी क्या है, फार्माकोकाइनेटिक्स क्या है, फार्माकोडायनेमिक्स क्या है, ये, ये तीन, अ, टर्म्स आज वाली क्लास में अभी हम लोगों ने क्या किया है, कंप्लीट किया है। इससे पहले वाली क्लास में मैंने आपको Pharmacology का मीनिंग्स बिल्कुल क्लियर किया था, है ना। अब आते हैं जी फार्माको इकोनॉमिक्स। नेक्स्ट हमारा टर्म्स क्या है, फार्माको इकोनॉमिक्स। देखो इकोनॉमिक्स का मतलब क्या होता है, अर्थव्यवस्था। अगर हिंदी में हम देखें अर्थव्यवस्था, अर्थ मतलब क्या होता है, पैसा, यानी धन। धन जो होता है, यानी अपन बोलते हैं ना कि भारत इकोनॉमिकल अब स्ट्रांग हो रहा है, यानी अर्थव्यवस्था अब इसकी मजबूत हो रही है। तो अर्थ का मतलब यहां पर क्या है, पैसे से संबंधित, यानी धन से संबंधित। और Pharma मतलब क्या है, ड्रग्स। तो ड्रग्स से इकोनॉमिकल वैल्यू कैसे डेवलप हो, यानी कैसे लोगों को अर्निंग हो, उससे पैसे कैसे लोगों तक पहुंचे, पैसे कैसे कमाई हो। जैसे ऑब्वियस सी बात है, आप डिप्लोमा कर रहे हैं, डी Pharma कर रहे हैं, तो आपका भी एक एम होगा, एक लक्ष्य होगा कि मैं डी Pharma करने के बाद कुछ पैसे कमाऊं, कुछ पैसे अर्न करूं। That is the pharmaco economics, यानी लोगों तक पैसे कैसे पहुंचे, अर्थव्यवस्था फार्मेसी प्रोफेशन से कैसे अपग्रेड हो या कैसे बढ़ाया जाए, उनके बारे में अध्ययन करना, that is the pharmaco economics. क्या कहता है, it is deal with the cost. Cost मतलब मनी, पैसा, है ना। तो कॉस्ट के साथ डील करना, that is the economical aspect of drug use therapeutically. यानी कि ड्रग्स को हम अगर यूज कर रहे हैं तो ड्रग्स ही एक इंडस्ट्रीज है, वहां पर लाखों हजारों लोग काम कर रहे हैं, उनका रोजी रोजगार चल रहा है, उनको पेमेंट मिल रहा है, उनको सैलरी मिल रही है, तो that mean the pharmaco economics, है ना। तो फार्माको इकोनॉमिक्स का मीनिंग आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट वर्ड है जी फार्माकोजेनेटिक्स या फार्माकोजीनोमिक्स। अब देखिए जेनेटिक्स मतलब क्या होता है, फार्माको मींस तो ड्रग्स, और जेनेटिक्स मतलब आपको मालूम है कि सर जेनेटिक्स यानी कि study of heredity and variation.
हेरिडिटी और वेरिएशन की स्टडी करना क्या कहलाता है? जेनेटिक्स कहलाता है। अनुवांशिकी आपने पढ़ा होगा, यानी जिसमें मेंडल्स के लॉ वगैरह आप लोगों ने, मेंडल्स के नियम वगैरह आप लोगों ने पढ़ा होगा। तो अनुवांशिकी यानी जेनेटिक्स का सिंपल मतलब क्या होता है? हेरिडिटी एंड वेरिएशन का अध्ययन करना। हेरिडिटी मींस क्या होता है? तो the similar property which carry from parents to their child, यानी कि एक पेरेंट से मतलब हमारे मम्मी पापा से जो प्रॉपर्टी हमारे अंदर आ गई, सिमिलर प्रॉपर्टीज यानी जो उनके अंदर था वो हमारे अंदर आ गया, उसी को हम हेरिडिटी कहते हैं। और वेरिएशन मतलब the dissimilar properties occurs among the parents and their child, यानी कि हमारे मम्मी पापा और मेरे बीच में कुछ ना कुछ अलग प्रॉपर्टीज भी होगी, उसे हम क्या कहते हैं? वेरिएशन कहते हैं। और इसी सिमिलर और डिसिमिलर प्रॉपर्टीज की स्टडी करना क्या कहलाता है? जेनेटिक्स कहलाता है। तो ड्रग्स का जेनेटिक्स लेवल पे क्या अप्रोच है, यानी हमारे जीन्स लेवल पे क्या अप्रोच है, क्योंकि आपको मालूम है हेरिडिटी हो या वेरिएशन हो, सर ये डीएनए कॉज करते हैं और डीएनए के अंदर में जीन प्रेजेंट होते हैं, वो जीन ही हमारे अंदर सिमिलर प्रॉपर्टीज यानी हमारे पेरेंट्स से सिमिलर प्रॉपर्टीज को लाने में या नई प्रॉपर्टीज डेवलप करने में क्या करता है? हेल्प करता है। तो यहां पर क्या करा जी, science that deal with the study और genetics basic for variations and drug response. वैसे साइंस जो डील करता हो जेनेटिक्स यानी हेरिडिटी और वेरिएशंस को ड्रग्स के एस्पेक्ट में, उसे हम क्या कहते हैं? फार्माकोजीनोमिक्स या फार्माकोजेनेटिक्स कहते हैं। तो मीनिंग्स क्लियर करते जाना, टर्म्स क्लियर करते जाना, क्योंकि ऐसे टर्मिनोलॉजी आपसे पूछे जाएंगे। समटाइम्स आपको डायरेक्ट इनके मीनिंग से क्वेश्चन पूछा जाएगा कि which one of the statement is correct और इनकरेक्ट, ऐसे करके क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। नेक्स्ट आते हैं फार्मेकोविजिलेंस। नेक्स्ट टर्मिनोलॉजी क्या है जी? फार्मेकोविजिलेंस। विजिलेंस का मतलब क्या होता है? विजिलेंस का मतलब होता है अवेयरनेस या असेसमेंट, यानी सुधार करना। क्या करना? सुधार करना। जैसे मान के चलो कोई ड्रग्स है, मैंने एक कंपनी है हमारी और हमारी कंपनी के साइंटिस्ट ने रिसर्च एंड डेवलपमेंट वाले सारे लोगों ने मिलकर के एक ड्रग्स यानी एक फॉर्मुलेशन तैयार किया, नई ड्रग्स बनाई, ड्रग्स को अप्रूवल मिल गया, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उसको या ड्रग कंट्रोल ने उसको अप्रूव कर दिया कि आप इसको कमर्शलाइज कर सकते हैं। कमर्शलाइज मतलब मार्केट में ला सकते हैं, लोगों तक पहुंचा सकते हैं, लोगों की बीमारियों को ठीक करने के लिए इस्तेमाल करा सकते हैं, यानी यूज कर सकते हैं। मैंने ड्रग्स को लॉन्च कर दिया, ड्रग्स कमर्शलाइज हो गया, डॉक्टर ने ड्रग्स को प्रिस्क्राइब कर दिया, पेशेंट ने उस ड्रग्स को खाया और खाते ही पेशेंट को कुछ एडवर्स इफेक्ट आना शुरू हो गया, कुछ साइड इफेक्ट आना शुरू हो गया जो हमें अभी पता नहीं था या हमने उस डॉक्टर को नहीं बताया था कि इस ड्रग्स को लेने के साथ ये एडवर्स इफेक्ट होगा। तो वो, वो पेशेंट क्या करते हैं, डॉक्टर को कंप्लेन करते हैं, डॉक्टर उस कंपनी में कंप्लेन करती है कि आपके ये जो नई फॉर्मुलेशन आया है, नया ड्रग्स आया है, उसका ये एडवर्स इफेक्ट है, उसका ये साइड इफेक्ट है। तो वो कंपनी उसको क्या करती है, तो सर उसको कंपनी डिटेक्ट करती है, यानी सबसे पहले उसको पहचानती है, देन उसमें सुधार करती है यानी असेसमेंट करती है, देन उसको समझने की प्रयास करता है यानी अंडरस्टैंडिंग, एंड उसके बाद उसको रोकने का प्रयास करता है, किसको, एडवर्स इफेक्ट ऑफ ड्रग।
तो फार्माकोविजिलेंस का मतलब क्या है कि यहाँ पर हम ड्रग्स को क्या करते हैं, पहले डिटेक्ट करते हैं, यानी उसमें खामियाँ ढूंढते हैं, यानी खराबी ढूंढ ढूंढते हैं, फिर सुधार करते हैं, उसको समझने की कोशिश करते हैं और उसको फिर रोकते हैं कि अब आने वाले टाइम पे ऐसा साइड इफेक्ट या एडवर्स इफेक्ट ना मिले। उसी को हम फार्माकोविजिलेंस कहते हैं। आगे हम डिटेल में फार्माकोविजिलेंस को भी और अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो क्या है जी, it is related to the detection, assessment, understanding and prevention of adverse effect of the drug. Drugs के इन सारे अप्रोचेस को हम लोग क्या कहते हैं, फार्माकोविजिलेंस कहते हैं। नेक्स्ट है टॉक्सिकोलॉजी। नेक्स्ट हमारा क्या है, टॉक्सिक। अब टॉक्सिक का मतलब ही क्या होता है, टॉक्सिक मतलब नुकसान करने वाला, जहरीला, यानी जिसके पास पॉइजनस इफेक्ट हो, यानी जहर जैसा इफेक्ट हो, उसी को हम टॉक्सिक कहते हैं। उसी टॉक्सिक के बारे में पढ़ना, लॉजी मीन्स क्या होता है, लॉजी मीन्स होता है स्टडी करना, अध्ययन करना, डील करना, तो उसी को हम क्या कहेंगे, टॉक्सिकोलॉजी कहेंगे। सिंपल सा इसका मीनिंग्स होगा। तो it is deal with the adverse effect of drug, यानी अगर मान लो आपने कोई ड्रग्स खाया, मेडिसिन लिया है, मेडिसिन और ड्रग्स का मीनिंग्स तो क्लियर है ना। ड्रग्स मतलब एक्चुअल जो एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट होते हैं, जैसे पैरासीटामोल, ये क्या है, ड्रग्स है, और उस पैरासीटामोल के साथ हम बहुत सारे एक्सिपिएंट ऐड करते हैं, जैसे उसमें बाइंडर एजेंट है, कलरिंग एजेंट है, फ्लेवरिंग एजेंट है, ऐसे बहुत सारी चीजें एड ऑन किया जाता है। तो वो क्या हो जाता है, वो ड्रग्स अब मेडिसिन बन जाता है। तो हम क्या कहते हैं, टैबलेट जो हम लेते हैं वो मेडिसिन है, उसके अंदर जो एक्चुअल क्या प्रेजेंट है जी, पैरासीटामोल है, वो क्या है, ड्रग्स है। क्लियर। तो यहाँ पर क्या कह रहा जी कि अगर कोई ड्रग्स हमने लिया, कोई मेडिसिन लिया, उस मेडिसिन को लेने के कारण हमारी बॉडी में कोई एडवर्स इफेक्ट आ रहा है, उस एडवर्स इफेक्ट का स्टडी करना, डील करना, अध्ययन करना, that is the toxicology. Clear. तो क्या करा है, it is deal with the adverse effect of drug and also the study, हाँ, study and prevention of treatment of poison, यानी पॉइजन को डिटेक्ट करना, यानी अगर किसी ने पॉइजन खा लिया, किसी ने जहर पी लिया है सुसाइडल इफेक्ट के कारण, सुसाइड करने के लिए, तो उसको डिटेक्ट करना कि किस किस कौन सा ड्रग्स का पॉइजन उसने लिया है, फिर उसको रोकना, प्रिवेंट करना, उसकी ट्रीटमेंट करना, यह भी क्या कहलाता है आपका टॉक्सिकोलॉजी कहलाता है। तो टॉक्सिकोलॉजी एक चैप्टर हम पढ़ेंगे Pharmacology में, उसमें आपको क्या पढ़ना पड़ेगा कि हम किसी पॉइजन की ट्रीटमेंट कैसे करेंगे, या अगर कोई ड्रग्स का एडवर्स इफेक्ट हो गया है, ओवरडोज हो गया, जैसे मान के चलो कोई नशा के लिए मॉर्फिन, हेरोइन्स वगैरह ड्रग्स लेते हैं, तो उस हेरोइन्स का ओवरडोज हो गया, यानी ज्यादा डोज किसी ने ले लिया, तो उस केस में उसको कम कैसे किया जाए, उसको कम कैसे किया जाए, उस अप्रोच को पढ़ने के लिए हम टॉक्सिकोलॉजी यूनिट्स को क्या करेंगे, डील करेंगे। नेक्स्ट बनी था कीमोथेरेपी। ठीक है, अब कीमोथेरेपी का सिंपल मतलब क्या होता है, तो आपके माइंड में आता होगा सर कीमो मतलब तो कैंसर का ट्रीटमेंट होता है। ऑब्वियस कैंसर के ट्रीटमेंट को हम क्या कहते हैं, कीमोथेरेपी कहते हैं। लेकिन साथ ही साथ में आपको एक और अप्रोच यहाँ पर डेवलप करना है स्टूडेंट, केवल कैंसर के ट्रीटमेंट को हम कीमोथेरेपी नहीं कहते हैं, वैसे केमिकल्स एजेंट, वैसे ड्रग्स, वैसे मेडिसिन जो किसी लाइफ सेल को यानी लिविंग सेल को टारगेट करता हो, किसी लिविंग सेल को इनहिबिट करता हो या किसी लिविंग सेल को किल करता हो, यानी कि उसको कंप्लीट रूप से डिस्ट्रॉय करता हो, उन ड्रग्स को एक्चुअली हम क्या कहते हैं, तो उन ड्रग्स को हम कीमोथेरेपी कहते हैं। जैसे मान के चलो मुझे कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है, मुझे बैक्टीरिया के कारण कोई इन्फेक्शन हुआ, तो बैक्टीरिया क्या एक लिविंग सेल है, मैंने एंटीबायोटिक्स मेडिसिन लिया, एंटीबायोटिक्स मतलब ऐसे ड्रग्स जो बैक्टीरिया को किल करता हो या बैक्टीरिया की ग्रोथ को इनहिबिट करता हो, तो उस ड्रग्स ने उस बैक्टीरियल सेल को टारगेट किया और सेल के पास यानी बैक्टीरिया क्या था, एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है, तो इस ड्रग्स ने उस बैक्टीरिया यानी लिविंग सेल को इनहिबिट कर दिया, उसको कंप्लीट रूप से डिस्ट्रॉय कर दिया, तो इसलिए उस एंटीबायोटिक्स को भी हम कीमोथेरेपी ड्रग्स कहेंगे। तो कीमो का मतलब केवल कैंसर ट्रीटमेंट नहीं होता, कीमो का मतलब होता है किसी भी लिविंग सेल को टारगेट करना। और कैंसर ट्रीटमेंट में भी वही होता है, हमारे ही कैंसरस सेल जो होते हैं, तो कैंसर सेल कैसे होते हैं, लिविंग सेल। तो हम ऐसी मेडिसिन खाते हैं जो हमारे लिविंग सेल को मार दे, वैसे सेल जहां पर कैंसर की प्रॉपर्टी ग्रोथ हो चुकी है, हम एंटी कैंसर ड्रग्स में उसको और अच्छे से पढ़ेंगे, अभी तो बस मीनिंग्स क्लियर कर रहे हैं। तो it is the use of drug and chemicals for the treatment of infections. Infections को या लाइफ सेल को टारगेट करने के लिए जो ड्रग्स यूज होते हैं उसी को हम कीमोथेरेपी के नाम से जानते हैं स्टूडेंट। ठीक है, चलिए अब आते हैं नेक्स्ट टर्मिनोलॉजी पे। आ, क्या है जी, ऑर्फन ड्रग। अब नेक्स्ट टर्मिनोलॉजी अपना क्या है, ऑर्फन। ऑर्फन ड्रग्स का मतलब होता है वैसे ड्रग्स जो रेयर डिजीज को क्योर करे, यानी कोई ऐसी बीमारी जो जल्दी ठीक नहीं होती है, ठीक है, या ऐसी बीमारी जो कभी-कभी देखने को मिलता है लेकिन बहुत क्रोनिक होता है, बहुत डेंजरस होता है, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड इन फॉर्म्स में होता है, तो उन डिजीज को, उन डिसऑर्डर को ठीक करने वाले ड्रग्स को हम क्या कहते हैं, ऑर्फन ड्रग कहते हैं। तो मीनिंग्स आपसे पूछा जा सकता है, ऑब्जेक्टिव्स यहां से बनते हैं इन सारे टर्मिनोलॉजी से, और साथ ही साथ में आपके थ्योरीज यानी आपका जो यूनिवर्सिटी कॉलेज लेवल एग्जामिनेशन है वहां तो यहां से क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं। तो ऑर्फन ड्रग्स मींस क्या, a drug used for prevention and treatment of rare disease, यानी वैसे ड्रग, प्रिवेंशन का मतलब क्या होता है, रोकथाम, यानी वैसे ड्रग जो रोकथाम में यूज हो, या ट्रीटमेंट, ट्रीटमेंट का मतलब क्या होता है जी, उपचार होता है ना। हिंदी मीडियम से है तो थोड़ा सा मैं कुछ ऐसे टर्म्स को, इंग्लिश वाले टर्म्स को हिंदी में लिख करके आपको समझाने की प्रयास कर रहा हूं, यानी कोशिश कर रहा हूं। तो वैसे ड्रग्स जो रोकथाम करे या उपचार करे किसको, रेयर डिजीज को, यानी कुछ ऐसी बीमारियां जो कभी-कभी देखने को मिलती है। It is also called life saving drugs, यानी ऑर्फन ड्रग्स को हम लाइफ सेविंग ड्रग्स के नाम से भी जानते हैं स्टूडेंट। यानी ऑर्फन ड्रग्स को हम और क्या कह सकते हैं, तो सर लाइफ सेविंग ड्रग्स भी कह सकते हैं। एग्जाम्पल है लाइक डिजॉक्सिन, कहां पर यूज होता है, तो कंजेस्टिव हार्ट फेलुअर में यूज होता है, यानी अगर किसी को हार्ट फेल हो रहा है तो उस केस में हम डिजॉक्सिन ड्रग देते हैं। लीवोथायरोनिन, सुमाट्रिप्टन, फोमिपिजोल, नाइट्रेट, एम्फोटेरासिन बी, ये सब के सब क्या है, लाइफ सेविंग ड्रग्स हैं, ये सब के सब ऑर्फन ड्रग्स हैं। एग्जाम्पल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्पल्स आपको याद रखना है। समटाइम्स ऑब्जेक्टिव बनते हैं which one of the drug is orphan drugs, तो इन एग्जाम्पल्स में से एक ऑप्शंस आपको मिलेंगे। नेक्स्ट आता है इसेंशियल मेडिसिन्स।
इसेंशियल का मतलब क्या होता है? लाभदायक। लाभदायक मतलब जो आपके लिए फायदेमंद हो, नुकसान ना करता हो, जो आपके लिए क्या हो, फायदेमंद हो, उसको हम क्या कहते हैं? इसेंशियल ड्रग्स कहते हैं। तो इसेंशियल सिंपली क्या कर रहा है? Drugs that satisfy health care need for majority of populations and should be available at the all times in adequate amount and in appropriate doses form as defined by the WHO। यानी वैसे ड्रग्स जो सेटिस्फाई करें हेल्थ केयर को, यानी जैसे मान कर चलो आपको फीवर हुआ, आप सिंपली जाओगे मेडिकल स्टोर पे पैरासीटामोल लेकर के आ जाओगे। अब आपको क्या है भाई, सेटिस्फेक्शन, आप पहले से आपको विश्वास है कि पैरासीटामोल लेने से हमें नुकसान कम होगा, साथ ही साथ में हमारा फीवर ठीक हो जाएगा, हमें छोटे मोटे अगर दर्द हो रहा है, बॉडी में पेन हो रहा है तो वो भी ठीक हो जाएगा। तो ये क्या हो गया, इसेंशियल ड्रग हो गया। अच्छा, ये, ये हर जगह अवेलेबल है, किसी भी मेडिकल स्टोर पे जाओगे तो आपको पैरासीटामोल मिल जाएगा। तो यहां पर वही तो पॉइंट करा है कि drugs that satisfy health care, यानी वैसे ड्रग जो हेल्थ केयर को सेटिस्फाई करे, need of majority of population, बहुत सारे पॉपुलेशन, बहुत सारे लोगों को जरूरत है ये ड्रग्स। यानी अगर जैसे, जैसे होता है ना कि हम, आ, ड्रग्स का एक बॉक्स लेकर के चलते हैं ट्रेन वगैरह में, सर दर्द की गोलियां होती है, फीवर की गोलियां होती है, वॉमिटिंग्स की गोलियां होती है, कुछ ऐसे मेडिसिन लेकर के चलते हैं, तो वही तो आपका इसेंशियल ड्रग्स है, क्योंकि वहां पर मेजोरिटी ऑफ पीपल्स की क्या है, रिक्वायरमेंट है, मैक्सिमम लोगों की रिक्वायरमेंट है, and should be available at all times, हमेशा हर जगह आपको अवेलेबल मिलेगा, हर मेडिकल स्टोर्स पे आपको अवेलेबल मिलेंगे इन एडिक्यूट अमाउंट, यानी बहुत सारा, ऐसा भी नहीं कि दो चार पैरासीटामोल रखते हैं, नहीं, वो बहुत सारे पैरासीटामोल रखेंगे, and in appropriate doses form as defined by the W H O. W H O मतलब वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने जिसको डिफाइंड किया है, ऐसा नहीं कि डब्ल्यू एच ओ ने बोला भी नहीं और उस मेडिसिन को हम लेना शुरू कर दिया, ऐसा नहीं, जिसने डब्ल्यू एच ओ ने जिसको अप्रूव किया है वैसे ड्रग्स जो हमारे लिए एसेंशियल होते हैं उसी को हम एसेंशियल मेडिसिन कहते हैं। नेक्स्ट आता है एसेंशियल मेडिसिन से कुछ और पॉइंट हमें याद रखने हैं। तो first model list of essential drugs by the W H O come in 1977, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और ये सारे टर्म्स आपको हमारे जीडीसी पब्लिकेशंस की जो बुक है जनरल Pharmacology की, यानी हमारे Pharmacology सब्जेक्ट की, उस बुक्स को आप जरूर परचेस कीजिए। वो बुक्स बहुत ईजिली अवेलेबल है gdcclasses ऐप पे, और वहां से वो बुक्स अगर रीड करेंगे तो ये सारे टर्मिनोलॉजी जो मैं आपको बता रहा हूं बहुत अच्छे से डिटेल्स में कलर्ड के फॉर्म में, यानी कलर्ड बुक है, ऐसा भी नहीं कि आपको ब्लैक एंड व्हाइट बुक है, वो कलर्ड बुक है और आपको ये सारे कंसेप्ट वहां पर इजीली अवेलेबल मिलेंगे, सारे टर्मिनोलॉजी मिलेंगे। तो बताइए फर्स्ट मॉडल यानी जो एसेंशियल ड्रग्स का था वो कब आया? 1977 में। W H O model of the essential medicine twenty third list July 23, 591 drugs and 103 therapeutics equivalents. तेईसवीं बार, यानी कि ये 1977 में पहली बार एसेंशियल ड्रग का लिस्ट डब्ल्यू एच ओ ने जारी किया कि ये ड्रग्स एसेंशियल है, इसको हमें रखना चाहिए हर मेडिकल स्टोर पे। अभी जो उन्होंने 2023 में तेईसवीं बार इन्होंने क्या किया, रिलीज किया है एसेंशियल ड्रग में, जिसमें लगभग 591 ड्रग्स हैं। यानी उन्होंने ऐसा बताया कि 591 ऐसे ड्रग्स हैं जो ह्यूमंस बीइंग के लिए एसेंशियल हैं, जो इजीली अवेलेबल होना चाहिए और ह्यूमंस की ट्रीटमेंट के लिए यानी डिसऑर्डर डिजीज को क्योर करने के लिए यूज होते हैं।
और 103 यानी कि 103 थेराप्यूटिक्स इक्विवेलेंट्स के बारे में भी डब्ल्यू एच ओ ने यहां पर गाइड किया। नेक्स्ट है एग्जाम्पल, इसमें से कुछ एग्जाम्पल है जैसे एटिनोलॉल, ये आपका बीटा ब्लॉकर है, बेसिकली हाइपरटेंशन में यूज होता है। सिट्रीमाइड है आपका, कैप्रियोमाइसिन है, डाइमर कैप्रोल्स है, ऐसे बहुत सारे ड्रग्स हैं जिनको इस बार क्या किया है डब्ल्यू एच ओ ने इसेंशियल ड्रग्स के लिस्ट में रखा है। तो इसेंशियल ड्रग्स में आपको याद रखना है कि इस बार जुलाई में 23 जुलाई में, यानी जो आपका 2023 जो ईयर्स था उस जुलाई में 23वीं बार इसेंशियल ड्रग्स की लिस्ट आई है, जिसमें 591 ड्रग्स को शामिल किया गया है। किसके थ्रू? डब्ल्यू एच ओ के थ्रू। नेक्स्ट कुछ टर्मिनोलॉजी है like, like prescription drug. Prescription drugs का मतलब क्या होता है स्टूडेंट? प्रिस्क्रिप्शन मतलब जो प्रिस्क्राइब्ड किया गया हो, जिसकी पर्ची बनती हो। जैसे मान के चलो मैं डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर ने हमें एक मेडिसिन लिख करके दिया अपने पर्ची पे, उस पर डॉक्टर का नाम होता है, हॉस्पिटल्स के नाम होते हैं, लाइसेंस नंबर होते हैं, उसका एड्रेस होता है, सारी चीजें होती है। आपने देखा होगा डॉक्टर्स की पर्ची होती है, उसमें वो ड्रग्स लिख करके देते हैं जो हमें समझ में नहीं आता, थोड़ी सी राइटिंग्स अलग टाइप के लिखते हैं, ठीक है। अब वो ड्रग्स <clears throat> लिख करके देते हैं, मेडिकल स्टोर के पास आप जाओगे और वो मेडिकल स्टोर क्या करेगा, उस प्रिस्क्राइब्ड को पढ़ेगा और उसके बाद वो मेडिसिन दे देगा। तो कुछ ऐसे ड्रग्स होते हैं जो बगैर प्रिस्क्रिप्शन के आपको नहीं मिल सकता। जैसे मान के चलो नींद लाने वाली मेडिसिन, बार्बिचुरेट हो गया, बेंजोडाइजेपाम हो गया, या तो हम पोटेंट एनाल्जेसिक की बात करें, ओपियोइड एनाल्जेसिक की बात करें, जैसे मॉर्फिन, हेरोइन, कोडीन्स, ये सब जो होते हैं ये आपके क्या है, प्रिस्क्राइब्ड ड्रग के लिस्ट में आते हैं। यानी कि डॉक्टर तब तक, सॉरी मेडिकल स्टोर तब तक आपको नहीं देगा, मेडिकल जो स्टॉप की, शॉपकीपर है वो आपको तब तक नहीं देगा जब तक उसका प्रिस्क्रिप्शन ना मिले। यानी जब तक किसी डॉक्टर ने लिख करके ना दे कि इसको ये ड्रग्स देना है, तब तक वो मेडिसिन को डिस्पेंस नहीं करेगा। तो ऐसे मेडिसिन को हम प्रिस्क्राइब्ड ड्रग्स के नाम से जानते हैं। कुछ ऐसे ड्रग्स होते हैं जो नॉन प्रिस्क्राइब्ड होते हैं। जैसे मान के चलो आपको पैरासीटामोल लेना हो तो आप मेडिकल स्टोर पर जाओगे, बोलोगे भैया एक पैरासीटामोल दे दो, दे देगा इजीली। उसमें वो ये नहीं कहेंगे कि हाँ डॉक्टर से लिखा करके लेकर के आओ, ऐसा कभी नहीं बोलेंगे। आप बोलोगे भैया विक्स की गोली दे दो, तो वो विक्स, विक्स भी तो आपका एक मेडिसिन है, वो इजीली आपको मिल जाएगा। तो कुछ ऐसे ड्रग्स होते हैं जो नॉन प्रिस्क्राइब्ड फॉर्म में होते हैं, यानी कोई भी जाएगा और लेकर के आ सकता है मेडिकल स्टोर से इजीली, उसमें किसी डॉक्टर की सजेशन की जरूरत नहीं होती, किसी डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन की जरूरत नहीं होती है। लेकिन कुछ ऐसे ड्रग्स होते हैं स्टूडेंट, कुछ ऐसे मेडिसिन होते हैं स्टूडेंट जिनमें डॉक्टर्स के प्रिस्क्रिप्शन की जरूरत होती है, उन मेडिसिन को एक्चुअली हम प्रिस्क्राइब्ड ड्रग कहते हैं। तो ये मीनिंग्स बहुत अच्छे से इंपॉर्टेंट है, याद रखना। It is a pharmaceutical drug that legally require medical prescription. Legal रूप से यानी कानूनी रूप से, यानी अगर कोई मेडिकल स्टोर वाला अगर बगैर प्रिस्क्राइब्ड के प्रिस्क्राइब्ड ड्रग दे दिया तो कल होकर के उस मेडिकल स्टोर्स पे लीगल रूप से कार्रवाई भी हो सकती है कि आपने किसी को ये मेडिसिन क्यों दे दिया जबकि वो मेडिसिन प्रिस्क्राइब्ड ड्रग के अंडर में आता है, यानी बगैर डॉक्टर के लिखे हुए ये मेडिसिन आपको डिस्पेंस नहीं करना था तो आपने कैसे कर दिया। समझ में आ गया। तो वैसे लिस्ट जो है ड्रग्स का, मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन फॉर डिस्पेंसिंग यानी डिस्पेंस करने के लिए, यानी आपको किसी को देने के लिए लीगल रूप से डॉक्टर्स की सजेशन, डॉक्टर्स के प्रिस्क्रिप्शन की जरूरत है, उसी को हम प्रिस्क्राइब ड्रग कहते हैं। Example metformin, simvastatin, amlodipine, metoprolol, acetaminophen, isoniazid, rifampicin etcetera, ऐसे और भी बहुत सारे ड्रग्स हैं। ठीक है, नेक्स्ट हमारा टर्म्स क्या है, नॉन प्रिस्क्रिप्शन ड्रग। अब नाम से ही क्लियर है कि सर इसमें प्रिस्क्रिप्शन की जरूरत नहीं है, यानी किसी डॉक्टर से सजेशन या किसी डॉक्टर से लिखवाने की जरूरत नहीं है, पर्ची बनाने की जरूरत नहीं है। आप तो सीधे जाइए और मेडिकल स्टोर वाले को बोल दीजिए कि भाई साहब हमें ये ड्रग्स दे दो, वो ड्रग्स आपको वो दे देंगे। क्लियर हो गया, वो मेडिसिन आपको प्रोवाइड करेंगे, डिस्पेंस करेंगे। That is the non prescription drug. तो also called over the counter drug. हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, over the counter drug. Question बनते हैं which one of the drug is called over the counter drug, उसे हम क्या कहते हैं भाई, नॉन प्रिस्क्रिप्शन ड्रग। यानी नॉन प्रिस्क्रिप्शन ड्रग को ही हम ओवर द काउंटर ड्रग के नाम से जानते हैं। ओवर द काउंटर का मतलब क्या हुआ, काउंटर पे जाते ही आपको मिल जाएगा बगैर किसी रोकथाम के, बगैर किसी क्वेश्चंस के। आप जैसे ही मेडिकल स्टोर वाले से मांगे वो आपको दे दिया, इसलिए इसको क्या कहते हैं, over the counter drug that can be obtained without any prescription, जिसको आप प्राप्त कर सकते हैं बगैर किसी प्रिस्क्रिप्शन के, यानी इसमें किसी भी प्रिस्क्रिप्शन की जरूरत नहीं है, बगैर प्रिस्क्रिप्शन के उन मेडिसिन को, उन ड्रग्स को आप प्राप्त कर सकते हैं। एग्जाम्पल है इनो। अब इनो पीने के लिए मेडिकल स्टोर पे जाओ, भैया एक इनो दे दो, दे देंगे। क्या वो पूछते हैं कि क्या हुआ नहीं हुआ, क्या वो आपसे ये डिमांड करते हैं कि इसमें डॉक्टर्स की सलाह चाहिए या डॉक्टर की पर्ची चाहिए? बिल्कुल भी नहीं। तो ये क्या हो गया, over the counter drug. Paracetamol over the counter drug, aspirin over the counter drug, aceclofenac ये भी ओवर द काउंटर ड्रग्स हैं। यानी ये वैसे ड्रग्स हैं जो आपको नॉन प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट में भी आपके लिए इजीली अवेलेबल होते हैं मेडिकल स्टोर्स पे। तो ये हमारे कुछ टर्मिनोलॉजी थे, कुछ वर्ड थे जिसका मीनिंग्स आपको पता होना बहुत जरूरी था स्टूडेंट, जिसके बारे में कुछ जानना बहुत जरूरी था आपके लिए। ये सारे टर्मिनोलॉजी मैंने एक बेसिक फॉर्मेट, एक छोटी सी क्लास में मैंने आपको क्या कर दिया, बाइंड अप कर दिया। नेक्स्ट क्लास में क्या करेंगे, तो स्कोप ऑफ Pharmacology को क्या करेंगे, डील करेंगे, यानी कि स्कोप ऑफ Pharmacology क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। ये आपके सिलेबस जो डी Pharma सेकंड ईयर्स का Pharmacology का सिलेबस है उसी के अकॉर्डिंग ये लेक्चर्स प्लान किया गया है जो आपको free of cost GDC eTUTOR पे अवेलेबल है। आप इस वीडियोस को अपने कलीग्स, अपने जूनियर्स, अपने सीनियर्स तक शेयर कीजिए ताकि उन सभी तक हमारा ये वीडियोस इजीली अवेलेबल हो। मिलते हैं स्टूडेंट अगले क्लास में अगले कंसेप्ट के साथ। Thank you everyone for watching GDC eTUTOR and watch supporting GDC eTUTOR. Thank you once again.